सर्दियों की सीज़न में हरे ताज़े मटर बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो मेरे हस्बैंड भी इसे बहुत सारे उठा के लेके आ गए। तो समझ नहीं आ रहा था इन मटर का मैं क्या करूँ। मटर के पराठे और कचौरी खा खा के हम बोर हो गए थे तो सोचा क्यों ना उसका कुछ नया नाश्ता बनाया जाए। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले मटर को साफ़ कर लिया और एक कप जितना मैंने मटर लिया और उसे मिक्सी जार में डाल दिया और साथ में मैंने ये दो हरी मिर्च और थोड़े से धनिया लेके भी उसमें डाल दिए और इसको थोड़ा सा पानी डालकर मैंने इसे पीस दिया। मैंने यहाँ पे पहले एक कप मटर ही यूज़ किया, पता नहीं ये कैसा बनेगा, तो सोचा इसे थोड़ा ही बनाती हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक कप मटर का ही मैंने यहाँ पे ये पेस्ट बना लिया है। ये देखिए इस तरीके से मैंने ये दरदरा पेस्ट बना लिया है इसका। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल दूँगी। अब इस मिक्सी के अंदर में मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसके अंदर जो एक्स्ट्रा बैटर लगा हुआ है वो भी मैं इसमें से निकाल दूँगी। भाई वेस्ट क्यों करना जब हम ख़रीद के पैसे दे के लाए हैं तो। तो इसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी कि इसके अंदर मैंने ये हाफ कप जितना मैंने दही लिया है, ये दही खट्टा है तो मैंने हाफ कप ही लिया है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से दही को इसके अंदर अच्छे से फेंट लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कप जितना सूजी लिया है, इस सूजी को हम इस बैटर के अंदर डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, इसमें कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक मेरा ये सूजी फूल के तैयार होता है, रेस्ट करता है 10 मिनट ये बैटर, तब तक मैं आपको याद दिला देती हूँ कि अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद नहीं आता है तो आप उसे डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर अपना फीडबैक ज़रूर दें। अब जब तक ये बैटर रेस्ट करता है तब तक हम क्या करेंगे, एक पैन लेंगे और उसके अंदर हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। और जब ये ऑयल हल्का गर्म हो जाए तब इसके अंदर हम थोड़ा सा राई डाल देंगे। और अब इसके अंदर मैं ये अपनी पसंद के हिसाब से मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, आपको जो पसंद हो आप वो सब्जियाँ ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे cabbage, sweet corn, capsicum, carrot और ऑनियन लिया है और साथ में मैंने थोड़े से कड़ी पत्ता लिया है, वो भी हम इसके अंदर डाल के इसे तेज आंच पर ही दो मिनट के लिए भुनेंगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसे हल्का सा भुनना है जिससे कि इसका कच्चापन चला जाए। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और साथ में मैंने ये वन टीस्पून चिली फ्लेक्स लिया है, वो इसमें डाल देंगे। मैंने यहाँ पर रेड चिली पाउडर का यूज़ नहीं किया है। रेड चिली पाउडर से इसका कलर चेंज हो जाता है। ये सब्जियाँ हमारी कितनी कलरफुल दिख रही है, इसीलिए मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाला है ताकि ये कलरफुल, इनका कलर ये ऐसा ही बना रहे।
अब मैंने ये तंदूरी मयो लिया है, वो वन टीस्पून जितना इसमें डाल दूँगी और साथ में मैं ये टू टीस्पून जितना केचप डाल दूँगी। इन दोनों सॉस को अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को बंद कर देंगे। मैंने यहाँ पे गैस को बंद कर दिया है ताकि ये सॉस ज़्यादा पके नहीं, ऑयल नहीं छोड़े। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस चीज़ डाल रही हूँ इसके अंदर। ये हमारा मसाला गर्म है तो ये चीज़ अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान रखें गैस बंद करके ही हमें चीज़ डालनी है, नहीं तो चीज़ ये हार्ड हो जाएगी। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा मसाला गर्म था तो ये चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है इसके अंदर। इस मसाले को हम एक अलग बाउल में निकाल देंगे। ये देखिए हमारा मसाला भी बनके तैयार हो चुका है और ये उधर हमारा ये बैटर भी एकदम सेट हो चुका है, सूजी अच्छे से फूल चुकी है इसके अंदर। ये देखिए मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। ये देखिए सूजी अच्छे से फूल चुकी है इस बैटर में। अब हम क्या करेंगे कि इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक मिला लेंगे। मैं यहाँ पे वन टीस्पून जितना नमक ले रही हूँ वो इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छे से हम फिर से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक इनो का पाउच लिया है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। ये करीबन वन टीस्पून के जितना होता है वो इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूँगी जिससे कि ये इनो एक्टिवेट हो जाए और इसे हम फटाफट से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इनो बैटर में अच्छे से मिक्स हो चुका है, ये बैटर अच्छे से फूल चुका है। अब हम एक अप्पम का पैन लेंगे। ये देखिए अप्पम का पैन लिया है मैंने, इसे गैस पे रख दिया है गर्म होने के लिए। इसे हम ऑयल से, बटर से, आपको जो पसंद है उसे हम ग्रीस कर लेंगे। ये देखिए इसे मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है ऑयल से। अब मैं इसके अंदर हमने जो सूजी और मटर का जो बैटर बनाया था वो मैं हाफ फिल कर रही हूँ। मैं यहाँ हाफ टी स्पून जितना ही इसमें बैटर डाल रही हूँ, ज़्यादा हमें इसे पूरा भरना नहीं है। अब हम इसके अंदर ये मसाला डालेंगे। ये देखिए हाफ टी स्पून जितना ही मैं इसमें ये मसाला डाल रही हूँ जो हमने सारी सब्जियों का और बना के रखा था। अब हम इसे फिर से सूजी और मटर का जो बैटर बना के हमने रेडी किया था वो हम फिर से इसके ऊपर डाल देंगे। हमने शुरू में बैटर को हाफ इसीलिए डाला था ताकि हम इसके अंदर सब्जियों का ये मिक्सर डाल सके, तो ऊपर से हम फिर से इसे कवर कर सके, इतनी हमारे पास जगह होनी चाहिए। इसीलिए मैंने इसे पहले हाफ ही फिल किया था। अब हम इसके ऊपर ये बैटर लगा के फिर से इसे अच्छे से कवर कर लेंगे ताकि ये सब्जियाँ इसके अंदर से बाहर ना निकले। अब हम इसे ढक कर इसे साइड की कॉर्नर्स को थोड़ा पकने तक पकाएंगे। ये देखिए साइड्स की कॉर्नर का कलर चेंज होना स्टार्ट हो चुका है, ये नीचे से थोड़ी सी पकनी स्टार्ट हो चुकी है। तो हम इस स्टेज पे इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल बटर कुछ भी लगा लेंगे। मैं यहाँ पे ये ऑयल लगा रही हूँ इसके ऊपर। अब हम इसे एक स्पून की सहायता से इसे पलट लेंगे। ये देखिए इस तरीके हमें यहाँ पे थोड़ा केयरफुली इसे पलटना है ताकि इसके अंदर जो हमने सब्जियों का मिक्सचर डाला है वो बाहर ना निकले।
ये देखिए, इन सारे अप्पम को मैंने इस तरीके से पलट लिया है। अब हम इसे ढक कर फिर से पकाएँगे। ये देखिए, हमें तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इस ढक्कन को हटाकर फिर से इन्हें एक बार पलट लेंगे। इसी तरीके से हमें उलट पुलट करते हुए इसे दोनों तरफ़ से क्रिस्पी होने तक हमें इसे पकाना है। ये देखिए हमारे ये अप्पम एक साइड से तो क्रिस्पी हो चुके हैं। अब अब हम इसे पलट कर दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। ये देखिए हमारे ग्रीन अप्पम या आप पिज़्ज़ा अप्पम भी इसे बोल सकते हैं क्योंकि हमने इसमें चीज़ और वेजेस डाली हैं। तो ये देखिए हमारे अप्पम बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए ग्रीन अप्पम दिखने में कितने डिलीशियस लग रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, एक पैन लेंगे। आप यहाँ पे ये बड़ा पैन भी ले सकते हैं या फिर इस तरीके से छोटा जो पैन केक के लिए पैन आता है, फ्राई पैन, वो ले सकते हैं। इसे हम थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे और इसके अंदर हमने जो वो बैटर बना के रखा था सूजी और मटर का, वो हम इसके अंदर फैला लेंगे। मैं यहाँ पे इसे ये छोटे पैन में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे बड़े पैन में भी बना सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से बैटर को फैला लेंगे। अब हम इसे ढक कर तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे ताकि ये नीचे से थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए ऊपर से इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ये देखिए मैंने इसके ऊपर ऑयल डाल दिया है। ये देखिए इसकी कॉर्नर कितनी इजीली छूट रही है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और उसे फिर से उल्टा करके इसे पैन में डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने पैन में फिर से वापस उल्टा करके इसे दूसरी साइड से डाल दिया है। अब हम इसे ढक कर फिर से तीन चार मिनट के लिए पकाएँगे। दूसरी तरफ़ से भी ये काफ़ी क्रिस्पी होना स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए दूसरी साइड से भी थोड़ा पक चुका है। तो अब हम इसके ऊपर हमने जो मसाला बना के रखा था चीज़ और वेजीज का, वो हम इसके ऊपर डाल के थोड़ा फैला लेंगे और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ डाली हूँ ताकि ये दिखने में भी सुंदर लगे और खाने में और भी टेस्टी लगे। अब हम इसे ढक कर चीज़ मेल्ट होने तक पकाएँगे। ये देखिए तीन से चार मिनट में ये चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है ऊपर से और ये नीचे से भी काफ़ी क्रिस्पी हो चुका है। ये देखिए हमारा ग्रीन बेस पिज़्ज़ा भी बन के तैयार हो चुका है। ये दिखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बना है। मेरे घर में तो ये सबको बहुत ही पसंद आया। मेरे बेटे को भी ये बहुत ही पसंद आया है। वो तो बोलने लगा, मम्मा आप अब रोज़ यही टिफ़िन में देना मुझे। ये देखिए मटर का बहुत ही अच्छा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। आपके घर पे अगर कभी कोई गेस्ट आ रहे हैं तब भी आप इसे बनाकर सर्व कर सकते हैं और आप अपने बच्चों को भी टिफ़िन में बना के दे सकते हैं।
ये देखिए, एक मैं अप्पम आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये अप्पम ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही वेजी चीज़ भरा हुआ है। आप इसे अपनी पसंद की चटनी, केचप किसी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। और ये हमारा ये ग्रीन बेस पिज़्ज़ा भी बहुत ही अच्छा बना है। जो इसका बेस हमने बनाया है उसे मैंने थोड़ा क्रिस्पी कर लिया था, ऊपर से मैंने चीज़ डाल के इसे और चीज़ी बना लिया है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो इन सर्दियों में आप भी अपने घर पर मटर से ये रेसिपी बनाकर तैयार करें, आपके घर में भी ज़रूर ये सबको पसंद आएगा। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो चलिए हम मिलेंगे अब अपनी नई वीडियो और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.